Hello everyone, I am Arzoo Chauhan. जैसा कि आप सब जानते हो कि एच टेट का जो हमारा एग्ज़ाम है वो दो और तीन जनवरी को होने वाला है। तो उससे संबंधित आज एक नया नोटिस आया है। तो उस नोटिस में क्या बात कही गई है कि आज जैसे कि तेईस तारीख है, तेईस तारीख को हमारे admit card आने वाले हैं, अभी तक नहीं आए हैं, बस आने ही वाले हैं। तो उससे पहले एक नोटिस आया है। तो इस नोटिस में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कही गई हैं। हमें अपना एग्ज़ाम देने से पहले इन बातों को ज़रूर में ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला है कि जो हमारा admit card है, जो भी हम डाउनलोड करेंगे और जिसकी प्रिंट निकलवाएंगे वो कलर्ड फॉर्म में होनी चाहिए, कलर्ड प्रिंट होनी चाहिए, ठीक है। दूसरे नंबर पे कहा गया है कि जो भी हमने अपना पंजीकृत रजिस्ट्रेशन करवाते समय जो भी हमने अपनी फ़ोटो जो है एडमिशन फॉर्म में फ़ोटो फिल करी थी, ठीक है, तो वही कलर्ड फ़ोटो जो होती है वो हमें क्या है पहचान के तौर पर लेकर के जानी अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया कि अभ्यर्थी को जो भी कैंडिडेट जाने वाला है उसे दो घंटा दस मिनट पहले ही अपने सेंटर पर जाना अनिवार्य है, ताकि जो भी उसकी बायोमेट्रिक, जो भी उसकी जांच होनी है वो करवाई जा सके, जो भी औपचारिकताएं पूरी करनी है वो करवाई जा सके। अभ्यर्थियों को किसी भी प्रकार की केंद्र को चेंज करने की अनुमति नहीं होगी। यदि आप चाहते हो कि आपका जो, जो सेंटर है वो चेंज कर दिया जाए तो ऐसा नहीं होगा। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि अभ्यर्थी हैं जो भी, जो कि अंगूठियाँ, बालियाँ, चेन या कोई भी हार या लटकन, ब्रोच वगैरह जो भी गहने होते हैं जो भी व्यक्ति पहनते हैं, और या फिर कोई कैमरा है, घड़ी है, कैलकुलेटर है, मोबाइल फ़ोन है, ब्लूटूथ ईयरफोन, इस तरह का कोई भी गैजेट है या कोई भी आभूषण है वो लेकर के नहीं जाएगा केंद्र के अंदर, ठीक है, सेंटर के अंदर नहीं जाएगा। उसके बाद है महिला अभ्यर्थी जो हैं, जो कि मैरिड हैं, मंगलसूत्र, बिंदी और सिंदूर जो है उनको लगाने की अनुमति है, और जो सिख धर्म के कैंडिडेट हैं उनको अपने सिख धर्म के प्रतीकों को जो है पहनने की अनुमति दी गई है, ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया है कि अभ्यर्थी इस बारे में ध्यान दे कि दो जो दो पृष्ठ होते हैं admit card के, एक सेंटर कॉपी होती है, एक कैंडिडेट कॉपी होती है, तो क्या है दोनों की दोनों कलर्ड होनी चाहिए। इस बारे में अभ्यर्थी ध्यान रखें कि प्रवेश जो admit card है पर पंजीकरण के समय जो अपलोडेड रंगीन फ़ोटो है लगाकर राज जो राज प्र, प्रतीत अधिकारी है उससे क्या है उसको पंजीकृत करवाना अनिवार्य है, ठीक है, सत्यापित करवाना उसको अनिवार्य है कलर्ड फ़ोटो लगा करके। उसके बाद है ऐसे अभ्यर्थी जिनका फ़ोटोग्राफ या फिर हस्ताक्षर और अंगूठे का निशान या साइज ये सब कुछ सही नहीं थे, ठीक है, तो अभ्यर्थियों को फ़ोटो से पहचान सुनिश्चित नहीं हो रही थी, और जैसे ही वो सब कुछ करेक्ट हो जाता है वैसे ही औपचारिक रूप में उन्हें क्या करना होगा, अपना जो रोल नंबर है उसे डाउनलोड करना होगा। अब बात करते हैं हमारे पॉइंट की, इसमें कहा गया कि जो नेत्रहीन बालक हैं या फिर जिनकी जो क्षमता है चालीस परसेंट या उससे अधिक है, ठीक है, जो अपने हाथों से खुद नहीं लिख सकते, असमर्थ हैं, तो वो लेखक की सुविधा यदि वह लेना चाहते हैं तो ऐसे अभ्यर्थी लेखक लेने की स्वीकृति के बारे में मेडिकल बोर्ड या मुख्य जो चिकित्सा अधिकारी है, सी एम ओ हैं, ठीक है, चीफ मेडिकल जो ऑफिसर हैं, उनसे क्या कर सकते हैं, चिकित्सा प्रमाण पत्र जो है वो ले सकते हैं। और जो भी आपका राइटर है, ठीक है, उसकी जो दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ हैं वो, और उसकी जो टेन प्लस टू की जो उसकी बारहवीं की जो शिक्षा है उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो उसको जो है आप वहाँ पर देंगे और वहाँ से क्या संपर्क करेंगे। उसके बाद है इसमें लास्ट पॉइंट कि जो मास्क है वो मास्क लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिना मास्क के बैठने की अनुमति नहीं दी जाती है, ठीक है। तो ये नोटिस आया था हमारा, ठीक है। तो जैसे ही admit card आता है और उसे कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है, हम आपको बताते रहेंगे।